सावन महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हर साल हरियाली तीज का व्रत रखा जाता है, जो कि सबसे बड़ी तीज मानी जाती है। और इस बार साल 2023 में 19 अगस्त शनिवार के दिन हरियाली तीज का व्रत रखा जाएगा। हरियाली तीज का व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति के दीर्घायु की कामना से रखती हैं और कुंवारी कन्याएं मन चाहे वर की प्राप्ति के लिए रखती हैं। इस व्रत को करने से अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है और दाम्पत्य जीवन सुखद बनता है। वहीं कुमारी कन्याएं अगर इस व्रत को करती हैं तो उन्हें सुयोग्य वर की प्राप्ति होती है, जिस प्रकार देवी पार्वती को भगवान शिव पति रूप में प्राप्त हुए थे। हरियाली तीज के दिन महिलाएं साज श्रृंगार करती हैं, नए वस्त्र पहनती हैं। हरियाली तीज के दिन भगवान शिव जी और माता पार्वती जी की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है और व्रत रखा जाता है। सही विधि और शुभ मुहूर्त में हरियाली तीज की पूजा करने से भगवान शिव सहित माता पार्वती का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि हरियाली तीज की पूजा करते समय व्रत की कथा जरूर पढ़नी या सुननी चाहिए, तभी व्रत सफल माना जाता है। किसी कारण से व्रत रखने में सफल ना हो, व्रत रखने में असमर्थ हो, तब भी आपको पूजा करके कथा अवश्य पढ़नी या सुननी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में आप सुनेंगे हरियाली तीज की व्रत कथा। सबसे पहले आप सभी को हरियाली तीज की ढेरों शुभकामनाएं। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने एक बार माता पार्वती को उनके पूछने पर उनके पुनर्जन्म का स्मरण कराते हुए कहा, हे पार्वती, आपने मुझे पूर्व जन्म में पति के रूप में प्राप्त करने के लिए कठिन तपस्या की थी। हिमालय पर अन्न जल का त्याग कर आपने सभी ऋतुओं का कष्ट सहा। एक दिन देवर्षि नारद आपके घर पर पधारे और उन्होंने आपके पिता पर्वतराज को बताया कि श्री विष्णु जी आपकी कन्या पार्वती जी की कठोर तपस्या से अत्यंत प्रसन्न हुए हैं और वे उनसे विवाह करना चाहते हैं। मैं श्री विष्णु जी के भेजने पर ही यहाँ आया हूँ। नारद जी की ये बात सुनकर आपके पिता के चेहरे पर मुस्कान आ गई और वे प्रसन्न हो गए। उन्होंने तुरंत ही इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और उन्होंने तुरंत ही नारद जी से कहा कि वे अपनी पुत्री पार्वती का विवाह श्री विष्णु जी के साथ कराने के लिए तैयार हैं। नारद मुनि ने विष्णु जी के पास पहुंचकर उन्हें सारी बात बताई। भगवान शिव माता पार्वती से आगे कहते हैं, हे देवी, आपके पिता ने जब ये बात आपको बताई तब आप बहुत दुखी हो गई, क्योंकि आप तो मन से मुझे पति के रूप में स्वीकार कर चुकी थी। ऐसे में आपने ये बात अपनी एक सखी को बताई और आपकी सखी ने आपको जंगल में ले जाकर मेरा स्मरण करने का सुझाव दिया। तब तुम राजमहल छोड़कर जंगल में चली गई और जंगल में रहकर तुमने मुझे पति के रूप में प्राप्त करने के लिए कठिन तपस्या की। इधर आपके पिता पर्वतराज आपके लुप्त होने पर बड़े चिंतित हो गए। उन्हें ये चिंता सताने लगी कि अगर इसी बीच श्री विष्णु जी बारात लेकर आ गए तब क्या होगा।
भगवान शिव देवी पार्वती से आगे कहते हैं, हे पार्वती, आपके पिता पर्वतराज ने आपके लुप्त होने के बाद सैनिकों को भेजकर आपकी खोज शुरू कर दी और उन्होंने धरती पाताल एक कर दिया, लेकिन आप एक गुफा में रेत से शिवलिंग बनाकर मेरी तपस्या करने में, मेरी आराधना में लीन थी और मैं आपकी तपस्या से प्रसन्न हुआ और फिर मैंने आपकी मनोकामना पूर्ति का वचन आपको दिया। इधर खोजते खोजते आपके पिता पर्वतराज भी गुफा तक पहुंच गए। तब आपने अपने पिता को बताया कि कैसे आपने शिवजी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए कठिन तपस्या की। आपने बताया कि अब आपकी कठिन तपस्या सफल हो गई है। फिर आपने अपने पिता से कहा कि अब आप उनके साथ महल को तभी वापस जाओगी जब वे आपका विवाह शिवजी के संग कराने के लिए तैयार हो जाएंगे। पिता पर्वतराज शिवजी और माता पार्वती के विवाह के लिए मान गए और फिर उन्होंने विधि विधान से शिव जी पार्वती जी का विवाह संपन्न कराया। भगवान शिव देवी पार्वती से कहते हैं, हे पार्वती, आपने मुझे पति के रूप में प्राप्त करने के लिए जो कठिन तपस्या की, जो कठिन तप किया, उसी के फलस्वरूप हमारा विवाह संपन्न हो पाया। इसलिए जो भी स्त्री इस व्रत को करती है उसे माता पार्वती की तरह अखंड सुहाग की प्राप्ति होती है और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद मिलता है।
अगर आज की ये कथा आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।